नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने चैनल Technical Punit में। दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि कैसे आप अपने HDFC Bank credit card के रिवॉर्ड पॉइंट को रिडीम कर सकते हो। तो दोस्तों कैश में रिडीम करना बताऊंगा और वो जो रिडीम होगा पैसा वो आपके बिल में भी एडजस्ट हो जाएगा और जो आपको बिल अमाउंट भरना होगा वो भी आप कम भरोगे। तो पूरा वीडियो देखना, स्टेप बाय स्टेप पूरा प्रोसेस समझाऊंगा डिटेल में। तो वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप लोग मेरे चैनल पर नए हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना और वीडियो को जरूर लाइक कर देना। तो दोस्तों HDFC bank credit card के रिवॉर्ड पॉइंट को रिडीम करने के लिए सबसे पहले आपको क्या करना है, अपने HDFC bank के ऐप को ओपन करना होगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हो मेरे पास HDFC bank का ऐप है, तो मैं इसको ओपन कर लेता हूँ। अगर आपके पास ये ऐप नहीं है तो आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं, लिंक मैंने नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। उसके बाद आपको सिंपली अपने लॉगिन पिन को यहाँ पे डाल के एंटर लॉगिन कर लेना है। तो मैंने अपना लॉगिन पिन यहाँ पे डाल लिया है और डाल लेने के बाद यहाँ पे हमारा ऐप ओपन हो चुका है। उसके बाद आपको यहाँ ऊपर में तीन ऑप्शन मिल जाता है मेन्यू का, आपको सिंपली मेन्यू पे टैप करना है। Then उसके बाद आपको पे पे क्लिक करना है। पे पे क्लिक करने के बाद आपको एक ऑप्शन मिल जाता है क्रेडिट कार्ड का, तो आपको इस कार्ड पे क्लिक करना है। कार्ड पे क्लिक करने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हो मेरे को यहाँ पे लोन का ऑफर मिल रहा है, तो मुझे लोन नहीं चाहिए तो मैं इसको सिंपली क्लोज कर दूंगा। आपका जो क्रेडिट कार्ड है उस क्रेडिट कार्ड को चूज कर लेना। तो आप देख सकते हो मेरा जो क्रेडिट कार्ड है वो यहाँ पे है, तो मैं अपने इस कार्ड को चूज कर लेता हूँ। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो मेरा जो अभी जो टोटल आउटस्टैंडिंग है वो कितना है, 44,999 मेरा टोटल आउटस्टैंडिंग है। ठीक है, तो इसको स्किप करेंगे। नीचे यहाँ पे देख सकते हो मेरा जो रिवॉर्ड पॉइंट है वो कितना है, 2017 यहाँ पे मेरा रिवॉर्ड पॉइंट है, जो कि आप यहाँ पे देख सकते हो। ठीक है, उसको आप सिंपली नीचे आओगे, नीचे आने के बाद स्वाइप करना है और स्वाइप करने के बाद यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिल जाता है रिवार्ड पॉइंट रिडीम का, इसको आपको सिंपली क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे एक कंफर्मेशन के लिए पूछा है कि आपको पूरा रिडीम करना है, तो हाँ मुझे रिडीम करना है, तो मैं यहाँ पे कंफर्म पे क्लिक कर दूंगा। कंफर्म पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे कुछ एरर आ गया, उसको हम दोबारा कंटिन्यू पे क्लिक कर देंगे। थोड़ा सा ये लोड लेगा और लोड लेने के बाद आप यहाँ पे देख सकते हो रिवार्ड यहाँ पे हमारा रिडीम होने के लिए आ चुका है। ठीक है, तो यहाँ पे आपसे पूछा है कि आपको कितना रिडीम करना है, तो यहाँ पर आप देख सकते हो यहाँ पे जो अभी अवेलेबल रिवॉर्ड पॉइंट जो यहाँ पे शो कर रहा है वो 1717 यहाँ पे शो कर रहा है, 17 17। बाकी रिवॉर्ड पॉइंट मेरा पेंडिंग में होगा, इसलिए वो उसने वहाँ पे पहले शो कर दिया था। ठीक है, तो अभी जो हमारा अवेलेबल रिवॉर्ड पॉइंट है वो कितना है, 17 17। तो नीचे में आप देख सकते हो हमें हमारे यहाँ पे जो ऑप्शन मिलते हैं वो चार ऑप्शन मिल जाते हैं। एक अगर आपको प्रोडक्ट और वाउचर खरीदने तो आप यहाँ से ले सकते हो, इसके अलावा इंस्टा वाउचर कर सकते हो। कैश में करना है तो यहाँ पे हमारे पास एक कैश का भी ऑप्शन मिल जाता है। एक आपको एयर माइल्स वगैरह, अगर आपको एयर टिकट वगैरह बुक करना है तो वो भी आप कर सकते हो। तो मुझे सिंपली कैश में कन्वर्ट करना है तो आपको सिंपली कैश पर क्लिक कर देना होगा। कैश में क्लिक करने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हो 1717 मेरे पास टोटल अवेलेबल रिवॉर्ड पॉइंट है और उसकी जो वैल्यू है INR में वो आप यहाँ पे देख सकते हो 258 रुपीज़ यहाँ पे INR में शो कर रहा है। तो यहाँ पे आपको कितने रिवॉर्ड पॉइंट रिडीम करने हैं वो आपको सिंपली यहाँ पे मेंशन करना होगा, एंटर रिडीम टू पॉइंट्स। ठीक है, तो यहाँ पे एंटर पॉइंट्स टू रिडीम पे आपको यहाँ पे अमाउंट आप पे पॉइंट डाल देने, कितने आपके पॉइंट्स रिडीम करने। तो मुझे 17 17 मैं यहाँ पे डाल दूंगा। ठीक है, जो कि मेरा रिवॉर्ड पॉइंट अभी अवेलेबल है।
तो यहाँ पे मैं 17 17 यहाँ पे मैं टाइप कर देता हूँ, ठीक है। और यहाँ पे आप देख सकते हो इसने ऑटोमेटिक मुझे बता दिया कि हमारा जो अमाउंट होने वाला है वो 258 रुपीज़ हमारा कन्वर्ट हो जाएगा कैश में। उस पर नीचे आपको प्रोसीड का बटन मिल जाता है, तो सिंपली आपको इस प्रोसीड के बटन पर क्लिक कर देना है। और क्लिक करने के बाद your cash redemption request to be for a minimum of 500, यानी कि यहाँ पे कह रहा है कि आपका जो मिनिमम जो अमाउंट होगा वो 500 से नीचे ये रिडीम नहीं करेगा, ठीक है। तो यानी कि हमारा जो रिवार्ड पॉइंट है वो अभी बहुत ही कम है, तो हमें नेक्स्ट टाइम ट्राई करना पड़ेगा जब हमारा रिवार्ड पॉइंट और भी ज़्यादा हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे जो भी हमारा अमाउंट हो रहा है वो हो रहा है 258, लेकिन मिनिमम चाहिए इसको 500, इसलिए ये रिवार्ड पॉइंट हमारा रिडीम नहीं हो रहा है। तो दोस्तों अगर आपके पास ज़्यादा रिवार्ड पॉइंट है तो आप जा करके रिडीम कर सकते हो। इसी तरीके से रिडीम करना जैसे मैंने आपको करके दिखाया है, ठीक है। तो अभी मेरे पास रिवार्ड पॉइंट कम है इसलिए ये रिडीम नहीं हुआ है, लेकिन अगर आपका अमाउंट 500 से ज़्यादा हो जाता है तो आप उसको रिडीम कर सकते हो। तो जाइए और जा करके अपने HDFC bank credit card के रिवार्ड पॉइंट को रिडीम कर लीजिए कैश में, ताकि आपका बिल में वो एडजस्ट हो सके और आप बिल अमाउंट भी कम पे करोगे। तो दोस्तों ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताइएगा। वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा ताकि हमारे आने वाली नई वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो हम मिलते हैं एक नए वीडियो में, तो अभी के लिए गुड बाय, जय हिंद।